स्वामी जी मेरे मुह में छाले होते हैं आच्छा अच्छा तो आपको एसीडीटी भी रहती है क्या पेट थोड़ा इन डाइजेशन की भी प्रोब्लम है क्या पित्त की प्रकृति तो नहीं है नहीं स्वामी जी वैसे 99% चाला कब होता है जब आपको गर्म चीज़ें ज़्यादा खा लेते हैं तो उसका असर पेशाब भी पीला हो जाता है एसीडीटी भी बढ़ जाती है बवासीर भी हो जाती है मुह में चाला भी हो जाता है 99% तो ये रहता है किसी किसी की स्किन बहुत सेंसिटी होती है उस वज़े से भी चाला हो जाता है तो 99% चाले का कारण पेट की खराबी और पित्त की वृद्धी है वात पित्त कफ ये तीन दोशों के आधार पर आईडवीत की सारी चिकित्सा है तो चलिए इसका उपाए बताता हूँ बहुत सरल एक तो जब भी चाला हो जाये तो रात को त्रिफला चोन ले लीजी और सुबह आउला एलेवेरा पी लीजी और जिनकी पित्तर प्रकृती है वो वीट ग्रास ले लीजी चाला ठीक और एक जो है हमने सुजलम बना रखा है उसको सिवन कर लीजी सुजलम जो है उसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है वह भी मैं इसलिए बता रहा हूँ कि एसिड को नूटलाइज करने के लिए चबर दस्त है ये सुजलम का इस्तेमाल आप कर सकते हैं अगली बात चाला कहीं पर भी हो जाए तो सुबह से शाम तक फिर वही ध्यान रहता है जीब में चाला हो जाता है किसी किसी को दोने तरफ गाल में चाला हो जाता है होट में चाला हो जाता है ज्याद है चाला होटों में बगल में कपोलों के अंदर और जीम में होता है और छाले की दवाई के नाम पर पूरे देश में जो भी दवाई देते हैं वो यही की दवाई देते हैं नीला थो था तुथ बोलते हैं उसको आईरवेद में नीला थो था यह किसी भी पंसारी से मिल जाता है मंगा लीजिये उसको तबी पर शेक लीजिए थोड़ा ब्राउन का लरका हो जाताए वैसे वो निला होता है उसमें फिर गेरू मिला करके या राख मिला करके लोग देते हैं जहां चाला हो रहा है गेरू या राख उसके अंदर मिला लीजिए निले थे तो कुछ भून करके और फिर जहां चाला हो रहा है वहां लगा लीजिए ऐसे यहां ओठ पर हो रहा है तो ऐसे ओठ पर ऐसी चुटकी में लीजिए और लगा लीजिए थोड़ी देर में पानी निकलेगा पूरा घाओ भर जाएगा एक ये बार में च्छाला ठीक ये च्छाले के दवाई लोग एक एक बार की डोज जो है ना पचास पचास सो सूर रुपए की देते हैं कि एक ये बार में च्छाला ठीक या प्रियोक कर लीजिए ये मैंने हजारों लोगों पर खुद प्रियोक किया है और मैंने बहुत बार इसको बताया है चाले के लिए घरे लुपाई है जहां भी हो रहा है दो मिनट तक पानी बाहर निकाल दीजिए फिर कोई दिक्कत नहीं बस उसके बाद सामा ने खाना खाई एक यबार में चाला ठीक तो एक चाले के लिए 100% गारेंटेड इलाज बता दिया है फिर हाँ इन बहन की स्किन थोड़ी मू की वीक है तो उसके लिए अलेवेरा जूस लगातार पिये अलेवेरा जूस लगातार पियने से फिर जो सेंसिटिव स्किन आपकी ये भी अथी हो जाएगी और बार बार चाले आपको नहीं हो